आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें तानगरी में कोरोना संक्रमित मरेजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है वही प्रशासन द्वारा सबजी मंडियों की बेऊस्थाओं को अंदेखा किया जा रहा है प्रशासन द्वारा सबजी मंडियों में कोई ठोस इंजामात नहीं किये गए हैं हजारों की संख्या में भीड़ यहां इकत्तित हो रही है जिनके दोरा मास्ट को सोशल डिस्टेंसिंग अपालन नहीं किया जा रहा है बहरहाल प्रशासन ने कुछ एहतियातन कदम जरूर उठा लिया है आगरा में कोरोना संक्रमित मरेजों की संख्या में लगतार बिर्दी देखी जा रही है रेवियार की याकडा 241 पहुँच गया ताजन नगरी में अब तक करोना संक्रमित से 6 लोगों की जान जा चुकी है जिसमें पुरूश और महिलाएं शामिल है लेकिन ताजन नगरी में लगतार बढ़ रहे संक्रमित मामले सामने आने के बाद भी लोग लॉक्डाउन के नियमों को अंदेखा कर रहे है ये नजारा आगरा में लगने वाली सब्जी मंडियों में से एक बरोली अहीर सब्जी मंडी का है जहां हजारों की संख्या में खरीदार और बिक्रिताओं की भीर देखी जा रही है ये वो लोग हैं जो सब को जानते हुए भी वैश्विक महमारी को अंदेखा कर रहे हैं देश के प्रदानमंत्री के लाग समझाने के बाद भी ये लोग मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि अगर मंडियों में ऐसी ही भी डिकतित होगी तो भारत में कोरोना स्तंकमर को कैसे हराया जाएगा जिला प्रशासन को इस ओर ध्यान देना होगा ऐसा ही नजारा आगरा में लगने वाली सभी मंडियों का है यहां रात्री के समय में खरीदारी के दौरान चेहरे पर बिना मास्क का प्रयोग किये और सोशल डिस्टेंसिंग को अंदेखा करते लोग यहां नजर आते हैं ऐसे में प्रशासन को कोई ठोस इंजाम करना होगा जिससे कि सेंकमर के खतरे से लोगों को बचाया जा सके संदीप शर्मा सी निउस जागरा